बहुत स्वागत आप सभी का आपके साथ मैं हूँ अभिलाश मिश्रा आप देख रहे हैं आपकी बात मध्यप्रदेश मध्यप्रदेश में चल रहे हैं पंचायत चुनाव पंचायत जिसे लोक तंत्र की पहली इकाई कहा जाता है पंचायत जिसे डेमोक्रेसी की नीव कहा ज सपना क्या देखा गया कि हम महिलाओं के लिए कुछ सीटे आरक्षित कर देंगे और इसी अवधारना के साथ एक नया शब्द हिंदी व्याकरण में आया उद्भव हुआ उसका जिसका नाम है सरपंच पती जी हां सरपंच पती इससे पहले हिंदी में आपको ये नाम कहीं नह कानते हैं इस बार भी चुनाओं में महिलाओं को टिकेट दिया गया ये कहते हुए कि हम महिला सशक्ती करण की शुरुआत करने जा रहे हैं लेकिन सरपंच पती हों सरपंच पत्र हों ये सब ही आपको कहीं ना कहीं पंचायत में देखने और सुनने को मिल जाएंगे मध्य प्रदेश में पंचायत और निकाय चुनाओं में आधी आबादी के लिए आरक्षित सीटों पर इस बार भी महिलाएं चुनाओं लड़ रही है लेकिन अधिकांश जगे पर पोस्टर पर उनके पती बेटे या किसी और की फोटो लगी है या कहीं लगी भी है तो महि एक बार फिर सवाल या निशान लग रहा है सवाल ये है कि महिलाओं को केवल टिकेट दिया जा रहा है इस लोग तंत्र में सम्मान क्यों नहीं इसी पर करेंगे आज आपकी बात तो महिलाओं को क्या वाकई में वो सम्मान मिल रहा है जिसकी दोहाई दे दे करके राजनतिक पार्टियां महिलाओं को टिकेट बाटती है क्या समाज में महिलाओं को सच में सरपंच के तोर पर हर जगे सुईकार कर लिया जाता है क्या महिलाओं सच में घुंगट घर चूका चूला छोड़ करके समाज और गाओं की प्रगती में हाथ बटा रही है इस पर हमने बातचीत करने की कोशिश की कुछ ऐसी प्रत्याशियों से महिला प्रत्याशियों से जो चुनाव में खड़ी है उनके परिजनों से भी हमने बात की क्या कहाए उन्होंने जरा सुनिये परिवार एक परिवार बाद अगर कहीं जन सेवा की काम में लग जाए तो जनता का सेवा भी भी बन जाता है निश्यत रूप से धरम पत्नी है मेरी और लंबे समय से संस्ताओं एंजियों के मात्याम से जन सेवा का काम कर रही है हमारे यहां परदा प्रथा है जिसमें हम सस और जेट सब के सामने परदा करती हूं सभी गाओं बालों और परिवार बालों ने निरलाए लिया है कि हम प्रिचार नहीं करेंगे हमारे पती प्रिचार को प्रिचार की जिम्निदारी समाले हैं हमारे यहां हम घाओ में नबास करते हैं और पूरे चुनाव की कमान मैने समाली है सुली आपने सच्चाई महिलाएं खुद क्या रही है कि हम लोग तो घर में रहते हैं चोका चूला समालेंगे सभी लोगों ने डिसाइड कर लिया है कि बस पती ही जाकर चुनाव का काम देखेगा अब बीजेपी कॉंगरेस इस सबसे खुले तथे को लेकर कि क्या कह रही है तिरा सुनिए क्योंकि टिक्टे तो यही लोग देते हैं यह कहते हैं कि हम महिलाओं को आगे बढ़ा रहे हैं सुनिए इसको स्विकार करना चाहिए कि हमारी कमजोरी है और यह कमजोरी इसलिए हुई कि हम लोग महिला आरक्षन को लेकर इमानदारी से काम नहीं कर पाए महिला आरक्षन ने में भी हमने अपने परिवार के लोगों को ही आगे बढ़ाने की कोशिश की और जब यह निकम्मी कोशिश हमारी रही तो यह परिदर्श हमारे सामने आना स्वाभा भी खाए और जब जब आरक्षित सीटों के उपर बात होती है तो सामाने नागरेक और कारकरता भरपूर मातरा में निकल कर आए जिससे की दलों के सामने भी चॉइस रहे और नहीं तो आपने जैसा बोला बिलकुर ठीक बोला है और पर राजनेतिक दलों की पूरी इच्छा है कि इन जिताओ उमिदवार कौन है उसको देखते हुए महिलाओं के जो मौके हैं वो भी दे दिये जाते हैं पुर्शों को आपको बता दें कि ना सिर्फ लोकतंत्र के नाम पर मजाक है बलकि आरक्षन की जो मूल भावना है उसके साथ भी विरूधा भास है क्या है निउस 24 पंचायत निकाय चुनाओ में महिला बनी रवरस्तांप लोकतंत्र के खत्रेव को क्यों नहीं जाते भाव आधी आवादी के हक पर डाका सरपंच पती को क्यों नहीं देते सरपंच पती अपनी पत्नियों को मौका इस पर बाचीत करने के लिए हमारे साथ कुछ लोग चुके हैं प्रदेश मंतरी बीडेपी बहुत-बहुत स्वागत करता हूं रजनी जी आपका हमारे साथ मिर्लाल पंती जी जुड़ चुके हैं कांग्रेस के वरिश नहीं प्रवक्ता मिर्लाल जी बहुत स्वागत आपका निउस 24 मद्पूरदेश 37 गड़ पर आज हमारे सा पागत करताूं, उस और आपकाकी के आपके पास आता हूं, उस जिम्मेदारी के साथ आता हूं, कि देश की और दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी, मद्रपूर्देश में आपके पास, है एक्सेप्ट क्यों नहीं करते हम लोग क्योंकि एक्सेप्ट जब तक करेंगे नहीं बीमारी है क्या तब तक ठीक नहीं कर पाएंगे मुझे लगता है कि इसे बहुत सकारत्मत खाव से हमें देखना पड़ेगा जब देश में पहली बार पचास प्रतिसत आरक्षण पंचायतों में और नगरी निकाय में मुख्यमंत्री सुवराज सिंग चोहां जी ने किया तब कई सारे सबाल उठे उसके परिणाम हम सत प्रतिसत नहीं ला पाएं लेकिन आज ये इस्तिति है कि जहां सिंबॉल पर ही चुना हो रहा है वहां पुरसों की अपेक्षा आरक्षित नहीं होते हुए भी महला उम्मीदवार है जिना इसका अक्रंतिया आपने करा की जिए क्योंकि ये सकारतमकल जो हमें हमें लक्षण दिखाई देते हैं महला नित्रक्टों के उपरने के ये बताया की कैई बार हम प्रदेश में इसी भोपाल रासधानी में विभाप पटेल जी जब पहली बार महा पार बनी थी तो किसी की भाबी थी लेकिन आज कांग्रेस की जिम्मेदार नेता है भारती यंता पार्टी की मालती राय जी जब पहली बार करकरता के नाते पारसत बनी थी तो घरे दू महला थी आज नाकेबन पारसत का जुनाओ जीती एक बार हारी फिर लगातार राजनितर को सामाज एक जीवन में सकती रही ऐसे मैं अलग अलग उधारन बता सकता हूँ हमारी कृष्णागोर जी का उधारन हो प्रतीक्षा जी का उधारन एक कई लंबी फेरिस्थ है लेकिन ये अच्छे लक्षण है को मौका मिल रहा है कहीं नहीं मिल पा रहा होगा तो धीरे धीरे बढ़ने की गुन्जाएस होती है इसे बढ़ने दीजिये और जो अवरोग है उसे उतूर करने दीजिए सब गाउने पूरे ने सुईकार किया है हमने देखा कि इसी भोपाल चिले में भक्ती सरमाएक अच्छी सर्पंच नहीं जो विदेश से पढ़के आई थी उसे सुईकार किया समाज नहीं समाज सुईकार नहीं करता है हम तो यह कह रहा है कि राजनेतिक पार्टियों के आप बात कर रहे हैं चलावा देखावा भटावा यह जो अब रोध हैं उनको हम सकारत पर दश्ची कोंड से दूर करेंगे प्रतिक्रियावादी समाज नहीं होगा हमें उनको भी समझाना है और मुझे लगता है मुझे लगता है कि 96 आप जादा कर रहे हम जगडा नहीं लगा रहे हम यह बस कह रहे हैं कि जो महिलाओं को टिकेट देने का आप लोग ऐलान करते हैं महिलाओं को बढ़ाने के लिए जो कुछ किया वह बीडेपी ने किया और अगर कहीं कोई गड़बड हो रही है तो वह वह जो गड़बड है वह हमारी नेगिटिव एप्रोच है चलिए मिडाल पंतर जी के पास आते हैं मिडाल जी चलिए हमी जिम्मेदार हैं महत अच्छा सब चल रहा है सब पॉजिटिविटी है और बीडेपी ने महिलाओं को पूरे आखक और अधिकार दे दिये हैं कैसे देखते हैं आप पहले तो मैं आपको बढ़ाई दूँगा कि आपने एक बहुत संवेदंशील मसले को आज अच्छा में शामिल किया है और महिलाओं के अधिकारों की वास्तविक अधिकार की बात को उठाने का आपने जजबा और साहस दिखाया है आपने चो कहा वो जमीनी हकीकत यह सच है कि बड़ी संख्या में हमारे ऐसे जन्वस्तिनिती हैं जो चुनाव तो अपने घर से, अपने परिवार से महिलाओं को जलवाते हैं लेकिन उनको जो राजनेतिक ताकत देनी चाहिए और राजनेतिक अवसर और मौके देने चाहिए वो बाद में उनको नहीं मिल पाते हैं लेकिन हमें ये भी स्वीकार परना पड़ेगा कि हिंदुस्तान में महिलाओं ने काफी प्रगती की है राजनेतिक सशक्ती के रंग की दिशा में बहुत सारे प्रयात हुए हैं वो आगे बड़ी है पंचायती राजका कॉंग्रेस की सरकार ने 71 और 72 संसुधन लागू किया और उसके माध्यम से निचले इस तर पर भी महिलाओं को इस प्रतिनिदित का मौका मिला बड़ी संख्या में महिलाओं निकल कर सामने आई ऐसा भी हुआ है और कई जगे महिलाओं निकल कर नहीं भी आई हैं उनके उस्थान पर उनके पकी ही दुकानदारी चला रहे हैं ये भी उतनी ही अखीकत है लेकिन ये एक सतत चलने वाली प्रतिया है सतत सचक्तिकरन का प्रयास है पर हम 21 सजी के इस दोर में ये नहीं कह सकते है कि ये प्रयास आज भी चलते रहना चाहिए जिक्षा का इस तर पूरे हंदुस्तान में देखिए प्रदेश में देखिए जागरूकता का इस तर देखिए और उसके बाद भी अगर मेहिलाओं को पूरा सम्वान, पूरी ताकत और पूरे अफसर नहीं मिलते तो ये सारे राजनेटिक दलों के लिए चिंता की बाद ये जरूर है कि कई जगे जीतने की दरश्टी से, सामाजिक कारियों की दरश्टी से परिवार से जोड़ी हुई महिलाओं को प्रत्याशी के रूप में मौका दिया जाता है लेकिन चिंता की बात ये है कि जीतने के बाद भी उस प्रत्याशी को जीतने के बाद काम करने का मौका नहीं मिले पौछ इंता की बात है चुनाव लड़ने तक ही जहां तक बात है मुझे नहीं लगता की वो उतना की बिस्ता की बात है योगी जो सबसे महत्वपूर प्रशन एबिलाज जी वो ऐसा क्यों होता है मुझे तीन कारण समझ में आते हैं महिलाओं में आत्म विश्वात और सुरक्षा को लेके संदे है अगर प्रदेश में ऐसी सरकार रहेगी जिसके चलते पिछले 18-20 सालों में 15 बार मध्य प्रदेश महिलाओं पे बलातकार में सबसे एक नमबर पर रहेगा तो महिलाओं चुनाव दरने से डरेंगी प्रतिनित्व करने से डरेंगी दूसरे लोगों को उनकी जगे काम करने का मौका मिलेगा अगर प्रदेश में ऐसी सरकार रहेगी जो प्राथमिक शिक्षा जहां पे बच्चियां स्कूल जाना शुरू करती हैं वो प्राथमिक स्कूल बंद कर दे हाई स्कूलों को मर्ज कर दे शिक्षा के अफसर लड़कियों से चीन ले तो महिलाएं कैसे आगे बढ़ेंगी कैसे उनने वो आत्मे विश्वास बढ़ेगा एको शर्पंचों का चुना डड़ें और फदो पर बेढ़ें अगर प्रोदेश में ऐसी सरकार रहेगी जो शराब की दुकाने बंद करने के बजाए महिलाओं को इस शराब बेचने के लिए दुकानों पर बिठा दे खलकिस चुनाव की प्रक्रिया में भी शराब बिजने को युपती संगत और मीती संगत बना रहे तीन तीन चार तेर गुना शराब की दुकाने बढ़ा दे तो महिलाओं का सब्सक्ति करन कैसे होगा तो सरकार वो बाता में निरमित नहीं कर पाती ठीक है मिलाओं ये ब्रीज जी के पास आता हूँ मिलाओं ये आता हूँ पर क्योंकि बहुत और महमान है बीजेपी अगर हमने देखा कि कॉंग्रेस ने कोई आवहन किया तो पार्टी ने माना हमने देखा कि सीम शिवराज ने एक बहुत अच्छी कोशिश की समरस पंचायतों की वो उसका परिणाम हमको देखने को मिला क्या दोनों पार्टी के मुखिया ये एलान नहीं कर सकते थे कि अगर हमारे समर्थित कोई पंचायत सरपंच का चुनाव लड़ने जा रहा है तो वो कम से कम ये तै करे कि महला प्रत्याशियों की फोटो पतियों से बड़ी होगी वो ये तै करे कि जब भी प्रचार प्रसार होगा उसमें महलाओं को साथ रखा जाएगा ये चीजें कम से कम डारेक्टिव्स तो दिये जा सकते हैं ना ताकि महलाओं को चित सम्मान मिले कई पोस्टर में देख रहा हूं उसमें महलाओं के फोटो तक नहीं लगाए गए हैं कुछ जगे तो लगा दिये हैं कई जगे तो लगाए ही नहीं है तो आपको क्या लगता है कि पॉलिटिकल विल पावर की वज़े से भी इस्तिती है समाज में तो हम महलाओं के साथ दोगला वेवार करते ही हैं लेकिन कम से कम पॉलिटिकल चीजों को भी सेंसिबल होना होगा है आपर अबिलाश जी आपने भी महिला को एक लॉली पॉप या गाजर देने वाली बात कहीं कि छोटा फोटो बड़ा फोटो भाई साथ रजनीज जी ने कहा कि कई उदाहरन दिये थोड़ा सा समय लूंगी कि भक्ती शर्मा कृष्णा गौर विबा पटेल कुछ उदाहरन आए विबा पटेल को हटा दूं तो बाकियों के पती की बात नहीं हो रही है कि पती जो ओवर्शाडो कर रहे हैं पत्नी को तो माफ कीज़ेगा रजनीज भाई साथ मैं उस पे नहीं आना चाहती और ना कॉंग्रेस के जो मिर्णाल पंती जी जो भी उन्होंने कहा उन्होंने भी बात ठीक से शुरू की बहुत अच्छी शुरू की बाद में ले जाके कि अभी आपने भी ये बात कही कि फोटो तो बड़ी होनी चाहिए थी साथ में तो जाना चाहिए था आपने सुना अभी एक महिला प्रत्याशी ने लिखा हुआ पड़ा और ये कहा कि हमारे घर में परदा प्रता होती है इसलिए मैं बाहर नहीं निकलूंगी गाउवालों प datoल्वालों ने मिलकर ये तः किया है कि मैं प्रचार के लिए नहीं जाऊंगी तो कोई पीले चावल आपको नहीं भेज रहा आप घर पर बैटी है फिर जब आपका अपने प्रता भी प्यारी है आपको पंचायल चुनाओं में उतरना है निकाय चुनाओं में उतरना है तो ये तो सीधे सीधे साफ दिख रहा है ना कि पती या वो परिवार अपना सत्ता छोड़ना नहीं चाहरा, समाज आगे बढ़ना नहीं देने चाहरा किसी को भी, तो चाहे महिला सीट कर दीजे, चाहे OBC सीट कर दीजे, जो प्रत्याशी होगा वो वही होगा जिसे पार्टी चाहेगी जितवाना, यहाँ पर मैं BJP Congress किसी की बात नहीं कर रही हूँ, मैं समाज की बात कर रही हूँ, क्या वाकई मैं समाज वो 50% आबादी को आगे बढ़ता हुआ, या समकक्ष दाता हुआ, देखना चाह रहा है, मेरे घर में पारशत चुनाव के लिए जो महिला आई प्रचार के लिए, मैंने उसे पूछा, भेन जी आपको देखा नहीं, वो कहले है, मैं 20 सालों से समाज सेवा कर रही हूँ, तो मेरे जो सवालों पर वो टिक नहीं पाई, वो जवान भी दे पाई, क्योंकि वो उतना ही सीख कर आई थी, और उसके बाद, वो दिन के बाद, आज तक वो दुबारा नजर नहीं आई, ना इसके पहले नजर आई, और मुझे पता है, वो जीच जाएंगी, चू की पार्टी जिता देगी अगर, और जीच जाएंगी तो आने वाले पांच साल नहीं दिखाई देगी, तो क्या फायदा है, इस तरीके से, ये तो हम कहते तो रजनीर जी ने आपती दर्श की, और नहीं ने ये सिर्फ बीजेपी की बात नहीं है, ना अभिलाट जी अगर देखें, जो पार्टी की बात करने की ज़रूरत नहीं बावजू दिसके, मैं ये कहूंगी, कि बीजेपी ना कुछ शुरूआतों की, और देखें, जब ज काम करता है, उसी की गलती होती है, जो काम नहीं करता है, उससे गलती नहीं होती, ठीक है, अब ये एक प्रयोक करके देखेंगे, आज समझ में आया, आप जैसे जो लोग है, जागरुक लोग हैं, जो टीवी वाले हैं, मीडिया वाले हैं, उन्होंने एक सवाल खड़ा किया तो हो सकता है पार्टी अगली बार इसके लिए भी कोई एक पहलू देख लेगी जी बिल्कूँ इस पर ध्यान जाएगा आप समझ रहे हैं ठीक है और दूसरी जी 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 है कि मुझे याप मत बोलिए कि रजिनिशनी से क्या कहा और कॉंग्रेस ने क्या कहा समाज के रहे हैं आज तक महलाओं को मोका दिया क्या नहीं दिया सब ने अपनी सत्ता बचाने के लिए शाड़ पुलीज जैसा शाड़ उसे क्या किते प्रतियाशी खड़ा किया है ठीक है प्रीजी में सर्माजी के पास आता हूं बहुत देर से बेट कर रहे हैं सर्माजी डिवेट रोई लंबी हो गई आप तक आने में बहुत लगा माफी चाहूंगा लेकिन सर्माजी आप बहुत को सवाल पूछने को नहीं आपकी क्या टिप पनी पूरे मसले पर देख कि सबको स्वतंसत्र रुस से बहुत की नहीं कोई जाती है को कि असमा जिक्ता की बात नहीं है। स्वर्गिय स्रीमती सुस्मा सुराज जी ने कभी कहा था कि लोकसवा और विधान सवा में आरेक्षण होना चाहिए मेरा यह कहना है कि राजनेतिक दल के लोग बैठे हैं माननी रजनी जी माननी मिर्नात पंतर जी पार्टी के बहुती आधार इस्था में अविदान सवा में महीलाओं के लिए 50% का प्रावदान करा है तो मद्वदेश के लिए देश के लिए और महीलाओं की उननती के लिए प्रिगति के लिए अच्छा रहोगा तीसरा मेरा ये कहना है कि देखी ये ऐसी बात जो निकल कर आई है आपके चैनल ले अविलासी अच्छा बिसे उठाया है ये परंपरा पहले से चले आ रहे हैं और आगे भी रहेगी जो रज़नी जीजना भी इसारा किया है कि ये सकारजमक प्रोसीजर है और ये धीरे-धीर बहता जा रहा है कहीं ज़्यादा है लेकिन इबात सहिए कि अभी के चुनाव के परदर्स में सोसिल मीडिया के आने में चुनावायग की कड़ी कारवाई करने में प्रिटिकल पार्टी की सोसल मीडिया की तरफ जादा बढ़ने से यह जो प्रत्यासी आ रहे हैं वो महिनाओं पर पूरी तरीके से एक अच्छा संदेश लेकर आ रहे हैं और इससे कह रहता है कि जो सोसल मीडिया के जमाने में यह दी पती कुछ उनके मतलग जैसे सेडो वाली चाता हूँ कि जिस तरह से लगातार महला अब राश्पती पत के लिए आप लोगों ने आदिवासी महला का नाम सजेस्ट किया जो बहुत एक अच्छी बात है इससे पहले कॉंग्रेस ने काम किया था लेकिन मुझे बताईए सर की जमीरी इस तर पर जिसको हम पंचायत तोकनिजम नहीं ने अधिकार तो मिल गया ना पचास परतीसात आरक्षण इस्थानी निपायों के लिए दिया आप उसी को लेकर कह रहे हैं आरक्षण को दे दिया अपर भटावा देखावा उसी को लेकर कह रहे हैं मैं उसको बूसर ढंक से कह रहा हूं कि आज नाकेबर म बार भारती जंता पार्टी के जो सिंबॉल पर नगरी निकाय चुना हो रहे हैं आरक्षण की संख्या से जादा है किसी दिन बुलाइए का मैं नगरवार संख्या बताऊंगा ना रजनी जी ने संग नखन में 33 प्रतीसात का आरक्षण दिया है त्रीमती सुस्था स्राइटेशन इन्दी डेमोक्रैसी सिस्ट्रम है उस पर सवाल उठा रहे हैं सवाल इसलिए उठा रहे हैं क्योंकि हमें समाज से चिली निकल कर आते हैं समाज में महलाओं का ससक्ति करना है नित्रत तो बढ़ाना है हाँ तो जगा संजीद्गी से करना पड़ेगा समवेद्राओं के साथ करना पड़ेगा बड़सों बरस पुरा नहीं फूपर थाए कृपर थाए कि चल रही है उनको भी तोड़ने के लिए हमें बहुत समवेद समझ लीजिए क्या अगली बार जब कभी होगा तो आप अपने कारेकरताओं से कह सकते हैं कि भाई महिला अगर प्रत्याशी है तो उसकी उसकी प्रेजेंस उसका काम दिखना चाहिए चाहे वो पोस्टर हो चाहे प्रचार हो चाहे काम हो तीनों जगे उसका काम ये एमफेसिस तो कर सकती है ना पार्टी अपने प्रत्याशियों पर अपने कारेकरताओं को लेकर एक्जेक्टली बिल्कुल दुख्यमंत्री सिवराज सिंग चोहां जी सरयाम भासण में कहते हैं हार्ती जनता पाटी किसी पती को बेठक में नहीं बुलाती स्वेम जो पारसद चुनी हुई पारसद है अप्रत्यासी है उसको बेठक में बुलाती है पती जो होता है वो अनाफिछत होता है बेठक में चीड़ाल जी महिलाओं की अगर यह इस्तिती है तो क्या उसके लिए सिर्फ बीरेपी जिम्मेदार है? कॉंग्रेस नहीं? नहीं हम सब इसके लिए सामोहिक तोर पर जिम्मेदार हैं लेकिन मैं अनुरोद करना चाहूंगा कि हम सब को मिलके कुछ सकारात्मत प्रयास करने चाहिए हैं और राजी सरकार को आगे आना चाहिए हैं जैसे विदान सबा में सरुषेष्ट विदायक गोशित किया जाता है हम आपके पहले चाहन नरव्रोथ चुनाव होंगे वहाँ पर फूरूषकार दिया जाएगा जो बोगे नरविरोथ को पूरू दिया जाए चाहां महिला सर्पंच अच्छा ताम करें लिए तकी शुनाव के वहां पर चुनाव के निर्मान करना पड़ेगा और एक ब murm разр Mahler बा पूरा लाप समाज को और उनको भी मिले जी बिलकुल एक follow-up होना चाहिए जैसे आपने काता ना कि कुछ recommendation किया जाना चाहिए इसी तरीके से एक follow-up होना चाहिए कि चुनाओं के बाद कितनी महिलाओं के seat से लड़ी गई जो जीती गई महिलाएं हैं उन्होंने अपने शेत्र में कितना काम किया वो कितने बार available रही अपने लोगों के लिए इस तरह कि कि follow-up party को लेना चाहिए ताकि अगली बार कोई भी party हो दोनों पार्टियों में से या तीनों पार्टियों में से उन पार्टियों को यह पता चले कि जिनको उन्होंने मोका दिया है क्या वो वाकई में सिर्फ वंश आगे बढ़ाने के लिए थी या वंशवाद के लिए थी सामाजी के जो कमजोरी है उसको समाज के माध्यम से दूर करना होगा और मैं फिर कह रहा हूं कि जो नगरी निकाए चुनाम है मानी रजनी जी कह रहे हैं अच्छी बात है रजनी जी की पार्टी को और उनको बढ़ाई लेकिन मेरा पुने आग रहा है कि लोगसभा और लेकिन हमारा नजरिया क्या है समाज के प्रती हमारा नजरिया सिर्फ इतना सा है रजनी जी और मिनाल जी कि महलाओं के लिए भी बहुत कुछ किया जाना बाकी है अब आप इसे चाहे व्यक्तिगत आलोचना समझ लें चाहे आप इसे टोकरनिजम समझ लें या जो भी हमारी बस इतनी गुजारेश है कि जितना किया है अच्छी बात है यह हमारा फर्ज है करना बहुत कुछ किया जाना बाकी है उस पर निगाह रखें और जैसे कि सीम के एक आवान पर समरस पंचायतों की जड़ी लग गई किसी दिन मेरे सीम जो भी हो बीजेपी से हो कॉंग्रेस से हो एलान करें कि महिलाएं अगर चुनाव लड़ेंगी तो पतियों के पोस्टर फोटो नहीं होगी प्रचार के लिए खुद जाएंगी तब मैं टिकेट द पढ़ने वाला डाका फिर से इस्तमाल करूंगा मैं शब्द को अब आगे नहीं होगा और हमारा काम है समाज में फैली हुई बुराईयों को दिखाते रहना लेकिन दुश्यंत कुमार ने कहा है मत कहो आकाश में कोहरा घना है ये किसी की व्यक्ति गत्ता लोचना है बहुत झाल झाल